आनंद बड़े ही आनंद से पेड़ के नीचे छांव में सो रहा था। तभी उसके साथी लोग उसे उठाते हैं।
अरे आनंद, उठ तो, देख तेरी तो बकरियां चरते चरते दूसरे के खेत में चली गई हैं।
ये सुन आनंद हड़बड़ा कर उठा और देखा तो बकरियां तो गांव के साहूकार के खेत में चली गई हैं। साहूकार और साहूकारनी दोनों ही अकड़ू और गरीबों का खून चूसने वाले प्राणी थे। दोनों आनंद को घूर कर उसकी बकरी उठाकर अपने बाड़े में ले जाते हैं।
तू कमाकर नहीं खा पाएगा आनंद, कभी नहीं। <laughs> नहीं, मेरी बकरियां, मैं उनसे कमाता हूँ। नहीं।
आनंद जोर से चीखता हुआ उनकी ओर भागता है और तभी उसे ठोकर लग जाती है और वो जमीन पर धम्म से गिरता है। मगर ये क्या, ये तो आनंद का सपना था। वो अपने आलीशान बिस्तर से नीचे गिरता है और उसकी नींद खुलती है। असल में आनंद गांव के साहूकार और साहूकारनी का ही बेटा था, जो बहुत ऐशो आराम से पला बढ़ा था।
हे ईश्वर, तूने मुझे गरीब क्यों नहीं बनाया? मुझे धन दौलत तो दे दी, मगर मेरा मन अमीरों जैसा क्रूर क्यों नहीं किया? मन तो मेरा आज भी गांव की सादगी और गरीबी में ही लगता है।
एकदम सही देखा आपने। आनंद अपनी अमीरी से परेशान था। उसे बचपन से ही मेहनत कर कमा के खाना था, मगर अमीर माँ बाप की औलाद होने की वजह से बेचारा आनंद भी बिना मेहनत के खा पी कर जवान हो गया था।
कैसा घुटन भरा जीवन है, कैसे माँ बाप है। मुझे नहीं रहना यहाँ, मुझे यहाँ से जाना है, मेरे गांव वालों के बीच। आओ।
ए जी, हमारे लल्ला को तो फिर से गांव वाला दौरा पड़ गया लगता है।
क्या करूं मैं इस आनंद का, इसे तो हम दोनों सपने में भी विलन लगते हैं।
और आनंद रोज की तरह नदी किनारे जाकर बैठ गया। वहां ढेरों गाय बकरियां देख उसका भी मन आम जीवन जीने का करता। अचानक उसे एक लड़की के चीखने की आवाज आई। बचाओ बचाओ, कोई तो बचाओ मुझे। लड़की की आवाज सुनते ही आनंद उस ओर जोर से भागता है और देखता है कि एक सुंदर कोमल सी लड़की नदी के पानी में डूब रही होती है। आनंद उसे बचाकर बाहर लाता है और बस उसकी सुंदरता को देखता रह जाता है। आनंद बहुत ही चुप रहने वाला छोरा था, मगर उस दिन न जाने कितने महीनों बाद उसकी आंखों में चमक आई थी। हे राम जी, मैं तो डूब ही जाती, अच्छा हुआ जो ये भाई साहब मुझे बचा लिए।
आनंद नाम है मेरा।
और मेरा कियारा।
हाँ, कियारा? गांव में ऐसा नाम तो मैंने पहले कभी नहीं सुना।
मैं भी मेरे बाबूजी को यही बोली थी कि गांव के हिसाब से ये नाम फैंसी है, पर माँ बाप के आगे किसकी चली है।
हाँ, ये तो सही बोली आप, माँ बाप के आगे किसी की भी नहीं चलती।
अच्छा जी, मैं तो चलती हूँ। और आनंद जाती हुई कियारा को बस निहारता रह गया। आसपास खड़े लोगों ने आनंद को पहली बार इतना खुश देखा था। उस रात आनंद बस कियारा के चेहरे को ही याद करता हुआ करवटें ले रहा था।
अगले दिन जब नदी पर वो फिर से गया तो उसे फिर से कियारा के डूबने की आवाज आती है और वो उसे फिर से बचाकर बाहर लाता है। अब से दोनों अक्सर मिलते, मगर कियारा आनंद को डूबते हुए ही मिला करती थी। आनंद को कियारा का विनम्र स्वभाव और जानवरों के प्रति लगाव बहुत ही भा गया था। एक बार रोज की तरह ही कियारा नदी में फिर से छपाक छपाक कर रही थी कि आनंद उसे पकड़कर फिर बाहर लाता है।
अरे ये क्या, आपको डूबने का शौक लगता है कियारा?
<laughs> नहीं, वो अम्मा बाबूजी मेरी शादी शहर में तय करेंगे और शहरी पति तो ऐसे पानी के बड़े बड़े तालाब में नहाने को कहेगा, तब मैं तैर नहीं सकी तो वो तो बस ताना ही मारेगा ना कि बड़ी आई गांव की गवारन। सही कहा ना बाबू?
सुनो, मेरी बात मानोगी एक?
हाँ बोलो ना आनंद।
शहर के लोगों से दूर ही रहना कियारा। तुम भोली हो, गांव से कभी निकली भी नहीं हो। दुनिया बस भोले लोगों को पागल बनाती है। तुम किसी गांव के छोरे से ही शादी क्यों नहीं कर लेती?
आनंद का दिल कियारा पर एकदम आ चुका था। ये सुन कियारा भी शर्माते हुए उसके गालों को चूमकर वहां से चली जाती है। मुझे भी तुम पसंद हो आनंद। दिन ब दिन दोनों की दोस्ती गहरी और आगे बढ़ने लगी। गांव का छोरा और गांव की सुंदर गोरी हाथों में हाथ डालकर गांव की सुंदरता का मजा लेते थे। आनंद फिर से जी उठा था, मगर उस दिन जब वो घर वापस लौटा तब
आनंद, बहुत हो गई तेरी मनमानी। मैंने और तेरी माँ ने तेरे लिए एक बहुत अच्छी लड़की पसंद कर ली है, जो शहर के हीरे के बहुत बड़े व्यापारी की बेटी है। मैं ये शादी नहीं करूंगा। मुझे नहीं चाहिए कोई शहरी धोखेबाज लड़की। मुझे तो गांव की सीधी भोली भाली सी लड़की चाहिए जो मुझे समझे, और मुझे वो मिल चुकी है।
साहूकार साहूकारनी बेचारे एक दूसरे का मुंह ही ताकते रह जाते हैं। अगले दिन आनंद कियारा के पास जाता है और उसे कल की घटना के बारे में सब बताता है। तुम तुम्हारे माँ बापा से इतनी नफरत क्यों करते हो?
कियारा, मैंने हमेशा खुद कमाकर खाना चाहा है। बाप दादा की जायदाद की कैद में नहीं पलना चाहता। मैं चाहता हूँ सेवा करना, इस जमीन की, इन खेतों की, इस गांव की, इन गायों की और तुम्हारी।
क्या कहा तुमने? आनंद कियारा से मुंह फेर लेता है। कियारा आनंद के पास आकर उससे गले लगती है और उसका माथा चूमती है। मुझे तुम्हारा ये अंदाज अच्छा लगा छोरे, मगर उससे पहले मैं तुम्हें कुछ बताना चाहूंगी। कल सुबह 8 बजे यहीं मिलते हैं। आनंद तो खुशी से बावला हो गया था, इतना बावला कि अगले दिन 8 बजे की बजाय 6 बजे ही वो नदी के किनारे पहुंच गया।
कल तो मैंने गवार पहाड़ी की तरह बकबक करके कियारा को प्रपोज कर दिया था, मगर आज मैं उसे तरीके से प्रपोज करूंगा। उसे शहरी अंदाज पसंद है ना, तो कियारा के लिए कुछ भी करूंगा।
और तभी उसे कुछ लोगों की हंसी की आवाज आती है। आनंद वहां छिप जाता है। तभी आनंद देखता है कि एक सुंदर लड़की छोटे फैंसी कपड़ों में वहां आई है और उसके साथ कुछ लड़के लड़कियां भी हैं जो सब फैंसी कपड़े पहने थे। जैसे ही वो लड़की मुड़ती है, आनंद उसे देख चौंक जाता है। वो कियारा ही थी। शाबाश कियारा, तो आखिर तूने चैलेंज पूरा कर ही दिया ना। तू तो थोड़े ही दिन में शहर की गोरी से गांव की छोरी बन गई।
<laughs> <laughs> और क्या नाटक किया हमारी कियारा ने, बाबू बाबू करके।
दोस्तों, मैंने कहा था ना, गांव की छोरी बनना इतना भी मुश्किल काम नहीं है। आनंद का दिल तो एकदम चूर चूर हो गया था। तो कियारा, परसों वापस जाना है, तू भूली तो नहीं है ना? या कहीं उस आनंद के साथ रहकर सच में ही तू गांव की गोरी बन गई? <laughs> बेचारा आनंद। <laughs> वो दोस्तों, मेरी बात सुनो। कियारा आगे कुछ बोलती कि तभी आनंद कियारा के सामने आकर जमीन पर बैठकर उसके आगे फूल पेश करता है। उसकी आंखों में आंसू थे।
हेलो धोखेबाज शहरी मैडम, मैं आपको प्रपोज करने आया था, मगर अब बस thanks बोलूंगा मेरा दिल तोड़ने के लिए। हो सके तो शहर जाते हुए मेरा टूटा हुआ दिल भी ले जाना। अब ये किसी काम का नहीं है, अब ये किसी पर फिर से भरोसा भी नहीं करेगा। Thanks.
और आनंद फूल छोड़कर रोता हुआ वहां से जाने लगा। ये सुन सारे दोस्त हंसने लगते हैं। तभी कियारा को गुस्सा आ जाता है। Shut up guys, I said shut up. मैं नाटक में आनंद के साथ नहीं थी, मैं असल में चाहने लगी हूँ उसे, बहुत चाहने लगी हूँ। इतने साफ मन के लड़के से आखिर कौन प्यार नहीं कर सकता। मगर कियारा, तू कहाँ शहर की गोरी और ये आनंद गांव का छोरा, तुम्हारा तो कोई मैच ही नहीं है। ठीक कहा तूने, मैच नहीं है, मगर मिसमैच तो है, और मिसमैच से अच्छी जोड़ियां तो हो ही नहीं सकती। मैं आनंद को मना कर रहूंगी। और कियारा आनंद से बात करने की बहुत कोशिश करती है, कभी नदी किनारे जाकर, कभी उसके कमरे के नीचे खड़ी होकर, मगर आनंद कियारा की शक्ल से भी चिढ़ने लगा था। आनंद, ऐसा क्या है आखिर जो तुम शहर की लड़की से इतना चिढ़ते हो? कोई तो कहानी है इसके पीछे। और कियारा गांव की एक बूढ़ी औरत से पूछती है, बेटी, कुछ चोट जख्म बनाती है। ऐसी ही चोट देने के लिए बेचारे आनंद की जिंदगी में पहले भी शहर की गोरी आई थी। पायल नाम था उसका। जैसी तू है उतनी ही प्यारी थी वो। शहरी कपड़े, अंग्रेजी जुबान, भोली शक्ल और प्यारी बातों से उसने आनंद का दिल जीत लिया था। दोनों में प्यार हो गया।
पायल, मैं अपनी सारी जिंदगी तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ।
मैं भी आनंद, मैं शहर छोड़कर तुम्हारे साथ उस घर में आने को तैयार हूँ।
मगर पायल, जैसा कि मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि मैं खुद से अपनी जिंदगी बनाना चाहता हूँ, जिस पर हमारा छोटा सा कच्चा घर हो और उसमें तुम, मैं और हमारे जानवर।
क्यों ना हम एक काम करें आनंद, तुम्हारे पास जो भी पैसा है तुम लाकर मुझे दो, मैं रजिस्ट्रार से तुम्हारे नाम जमीन ले लूंगी। फिर वहाँ हम खेती करेंगे मिलकर और तुम्हारे माँ बाबा को दिखा देंगे कि सपने सच भी हो सकते हैं। पहली बार आनंद के सपने का किसी और ने भी हाथ थामा था और आनंद सारा पैसा ले जाकर पायल को दे देता है। मैं कल ही रजिस्ट्री कराती हूँ। पायल चली गई और आनंद उसका इंतजार करने लगा, मगर वो कभी लौट कर नहीं आई। पायल के ना आने पर आनंद का विश्वास और उसके सपने भी उसके साथ ही टूट गए।
और बेटी, इंसान की असली मौत ही तब होती है जब वो सपने देखना बंद कर दे। आनंद भी तब से ऐसा ही हो गया, मगर तेरे आने के बाद वो फिर से जी उठा है। कियारा की आंखों में आंसू थे। वो आनंद का दर्द महसूस कर सकती थी। मैं उड़ान दूंगी मेरे आनंद बाबू के सपनों को। और कियारा गांव से शहर लौट आती है। आनंद कियारा को जाता देख रहा था। उसकी आंखों में उम्मीद बुझ सी गई थी और वो फिर से उदास रहने लगा। कुछ दिन बाद जब वो फिर से नदी के किनारे बैठा था तो उसे फिर से कियारा के डूबने की आवाज आई। वो उस ओर भागा, मगर वहां कोई नहीं था।
तू भी कितना पागल है आनंद, शहरी लोग लौट कर थोड़ी आते हैं।
जैसे ही वो पलटता है, कियारा उसके सामने गांव के कपड़ों में एक लिफाफा लेकर खड़ी थी। लौट कर आते हैं, जो तुम्हें प्यार करते हैं वो जरूर लौट कर आते हैं। ये तुम्हारे लिए मेरे छोरे। और कियारा आनंद को चूमती है। आनंद लिफाफा खोलकर देखता है तो उसमें एक रजिस्ट्री थी।
ये क्या कियारा?
ये तुम्हारा सपना है आनंद, हमारा सपना, हमारा घर और हमारी नई जिंदगी जो हम अपने हाथों से बनाएंगे। इस जमीन पर एक कच्चा घर, ढेर सारे जानवर, खेती और बस हम तुम। आनंद ये सुनकर रोता हुआ कियारा से लिपट जाता है।
आज पहली बार लग रहा है कि मेरे सपने को कोई साथ जी रहा है।
तो बाबू, हर शहर की गोरी आपके पैसे के लिए, आपके प्यार के लिए भी पागल हो सकती है, समझे बुद्धू? अब बारी है अपने माँ बाबा को करके दिखाने की।
जी मेरी छोरी। वैसे मैडम, आप इन कपड़ों से ज्यादा छोटे कपड़ों में अच्छी लग रही थी।
अच्छा जी, मगर मैं तो यही पहनूंगी, गांव की छोरी की तरह। वो क्या है ना, मेरे छोरे को यही पसंद है। क्यों आनंद बाबू? <laughs>
<laughs>
और आनंद कियारा के साथ साहूकार साहूकारनी का आलीशान घर छोड़कर वहां से दूर जाकर खेत में अपना छोटा सा सपनों का घर बनाकर रहने लगता है। शहर की गोरी और गांव के छोरे का ऐसा मिलन तो बहुत ही कम देखने को मिलता है। ऐसी ही और भी रोमांचक कहानियां देखने के लिए देखते रहिए हमारे चैनल anim stories को। Thanks for watching.